बेखौफ अपराधियों की एक खबर आई है। बेखौफ बदमाशों ने पहले एक गुटखा एजेंसी पर डकैती के इरादे से हमला बोला और फिर ताबड़तोड़ गोलियां चला दी। इसमें कारोबारी के बेटे की मौके पर ही मौत हो गई है। घटना के बाद आसपास भगदड़ मच गई। बदमाशों की फायरिंग में 4 और लोगों के भी जख्मी होने की जानकारी मिली है। इनकी हालत नाजुक बनी है। सभी को अस्पताल ले जाया गया। बताया जा रहा है कि बदमाशों ने 70,000 रुपए नकद और सोने की चेन भी लूट ली। घटना के बाद व्यापारियों का गुस्सा फूट पड़ा। एसपी सिटी समेत तमाम अफसरों को घेर कर व्यापारियों ने नारेबाजी की। शारदा रोड जाम कर दी गई है, तो पुलिस बदमाशों को अब तक गिरफ्तार नहीं कर पाई है। और ये हालत तब है जब चुनाव के चलते सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त होने के दावे किए जाते हैं। एक के बाद एक बड़े नेता प्रचार के लिए आज शहर में मौजूद हैं। अमित शाह भी थोड़ी देर में करने जा रहे हैं पैदल मार्च। आज ही बीजेपी के अध्यक्ष अमित शाह वहां पर मौजूद हैं और उसके पहले इस तरीके से ये चीजें। राजीव शर्मा हमारे साथ हैं। राजीव, ये तो यही दिखा रहा है कि भले ही लाख ये बात कही जाती हो कि सुरक्षा के इंतजाम है, लेकिन अब तक गिरफ्तारी किसी की नहीं हो पाई है, किसी को ट्रेस नहीं कर पाई है पुलिस, क्यों?
जी देखिए, मैं बताना चाहूंगा जो कल घटना हुई है काफी सनसनीखेज घटना है और लगभग काफी समय बीतने के बाद ही बदमाश अभी भी जो है फरार है। फिलहाल कोई अभी तक गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। और आपको बताना चाहूंगा कि अभी भी व्यापारी में यहाँ पर आक्रोश बना हुआ है। ये वही जगह है जहाँ से आपसे कुछ देर बाद अमित शाह जो है पहुंचेंगे और अपनी पैदल मार्च शुरू करेंगे। शारदा रोड की घटना है, तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से इस पूरी घटना को अंजाम दिया है बदमाशों ने, बेखौफ हो गए, फरार हो गए फायरिंग करते हुए। और आपको बताना चाहूंगा इसमें व्यापारी पुत्र की मौत हो गई है और 4 लोग इसमें अन्य घायल हैं जिनकी हालत अभी स्थिर बनी हुई है। तो कहीं ना कहीं पूरे जो पुलिस की व्यवस्था उस पर सवालिया निशान जरूर खड़े कर रहा है। श्वेता, आपको ये भी जानकारी अब देना चाहूंगा क्योंकि यहाँ पर व्यापारियों में काफी आक्रोश है इस पूरी घटना के बाद और अमित शाह का जो है जो यात्रा है उसका रूट परिवर्तित किया जा सकता है जिस तरीके से जो खबर निकल कर आ रही है, क्योंकि ये पहले शारदा रोड से शुरू होना था लेकिन अब ये मेट्रो प्लाजा होते हुए सीओ ऑफिस से उससे कुछ दूरी से शुरू करने की बात यहाँ पर की जा रही है। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से पूरी घटना हुई है तो काफी सनसनीखेज है और पूरी पुलिस व्यवस्था पर सवालिया निशान लगा रही है।
जी
जी।
चलिए राजीव, जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपको बता दें अब तक इस पूरे मामले में बदमाशों को ट्रेस आउट नहीं किया जा पाया है पुलिस की तरफ से।
गिरा जब गिरा लिया तब उन्होंने।